आज हम देखेंगे घूर्णन सममिति से संबंधित कुछ उदाहरण। नीचे दर्शाई गई आकृतियों में घूर्णन सममिति यानी Rotational symmetry का क्रम पता कीजिए। हम जानते हैं कि
एक पूर्ण चक्कर घूर्णन के दौरान आकृति की स्थिति कितने बार अपनी प्रारंभिक स्थिति के जैसी दिखाई देती है, उसे घूर्णन का क्रम यानी ऑर्डर ऑफ़ रोटेशन कहते हैं।
चलिए पहली आकृति पर विचार करें। हमारी सुविधा के लिए हम यहाँ एक बिंदु अंकित करेंगे। अगर यह आकृति दर्शाए घूर्णन के केंद्र के चारों ओर घूर्णन करती है तो वह 180 डिग्री कोण के घूर्णन पर एक बार और 360 डिग्री कोण के घूर्णन पर दूसरी बार।
पहली स्थिति के जैसे दिखाई देती है।
हम कह सकते हैं कि पहली आकृति में क्रम दो की घूर्णन सममिति है। चलिए अब दूसरी आकृति पर विचार करें। हमारी सुविधा के लिए हम इसके एक कोने में एक बिंदु अंकित करेंगे। अगर यह आकृति दर्शाए घूर्णन के केंद्र के चारों ओर घूर्णन करती है तो वह 120 डिग्री कोण के घूर्णन पर एक बार 240 डिग्री कोण के घूर्णन पर दूसरी बार और 360 डिग्री कोण के घूर्णन पर तीसरी बार
पहली स्थिति के जैसी दिखाई देती है।
हम कह सकते हैं कि दूसरी आकृति में क्रम तीन की घूर्णन सममिति है। अब चलिए तीसरी आकृति की बात करें। अगर यह आकृति दर्शाए घूर्णन के केंद्र के चारों ओर घूर्णन करती है
तो सिर्फ़ 360 डिग्री के घूर्णन पर वह पहली स्थिति के जैसी दिखाई देती है।
यानी कि तीसरी आकृति में क्रम एक की घूर्णन सममिति है। अगला उदाहरण, क्या नीचे दर्शाई आकृति सममित है? यदि है तो घूर्णन का क्रम ज्ञात कीजिए।
अगर घूर्णन के बाद आकृति स्थिति के अनुसार पहले जैसी ही दिखाई देती है तो हम कहते हैं कि आकृति में घूर्णन सममिति यानी Rotational symmetry है।
चलिए पता करें कि दी आकृति में घूर्णन सममिति है अथवा नहीं। हमारी सुविधा के लिए हम यहाँ एक बिंदु अंकित करेंगे, जिससे हम घूर्णन की स्थिति को समझ सके। अब चलिए दर्शाए गए घूर्णन के केंद्र के चारों ओर आकृति को घुमाते हुए ज्ञात करें कि इसमें घूर्णन सममिति है अथवा नहीं।
जब इस आकृति को 60 डिग्री के कोण पर घुमाया जाता है, तब हम देखते हैं कि यह आकृति की स्थिति पहले की स्थिति से हूबहू मेल खाती है। इस तरह हम कह सकते हैं कि इस आकृति में घूर्णन सममिति है।
चलिए घूर्णन का क्रम ज्ञात करें। हमें 60 डिग्री के कोण पर घूर्णन करने पर पहले आकृति से सममित आकृति प्राप्त हुई है। इसी तरह हम देखते हैं कि आकृति को 120 डिग्री, 180 डिग्री, 240 डिग्री, 300 डिग्री, 360 डिग्री के कोणों पर घुमाने पर भी हमें पहले आकृति से सममित आकृतियाँ प्राप्त होती है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि दी आकृतियों में क्रम छह की घूर्णन सममिति है।
इन कोणों को देखकर हम कह सकते हैं कि घूर्णन सममिति में सभी कोण पहले कोण के गुणज यानी मल्टीपल है। यह सभी स्थितियों के लिए सत्य है।
अब आप स्वयं पता कीजिए कि अंग्रेज़ी के बड़े अक्षरों में ऐसे कौन से अक्षर हैं जो 180 डिग्री के कोण पर घूर्णन करने पर सममित होते हैं। तो आज हमने देखे घूर्णन सममिति से संबंधित उदाहरण। अगली वीडियो में देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ।